हे दोस्तों, crime in hindi के इस पाँचवें एपिसोड में आप सबका स्वागत है। और ये हमारे पहले सीरीज़ American serial killer के सीरीज़ का लास्ट एपिसोड है। तो जिन्होंने भी मेरे इन एपिसोड्स को देखा है, इन वीडियोस को देखा है, thank you so much friends. और आपको अच्छा लगा हो तो आगे भी बने रहिए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और Subscribe ज़रूर कीजिए। Thank you so much. तो दोस्तों, आज का ये जो ये एपिसोड है वो है द Co-ed Killer के ऊपर। ये भी एक अमेरिका का बहुत ही खूंखार serial killer था दोस्तों, और इसका नाम था edmund kemper. दोस्तों, ये जो edmund kemper था, इसका जन्म 18 दिसंबर 1948 में बर्बैंक कैलिफोर्निया में हुआ था। दोस्तों, ये जो केम्पर था ये बहुत ही एक विशाल आदमी था, इसको मतलब जायंट बोलना ही सही रहेगा। सिक्स फुट नाइन इंच का, 280 पाउंड्स यानी कि करीब 130-140 किलो का आदमी था। मतलब एकदम ह्यूज आदमी था एक। और ये जब पैदा हुआ था दोस्तों, आपको सुन के हैरानी होगी, जब ये पैदा हुआ था तो ये छः किलो का था, सिक्स किलो का। दोस्तों, अभी तक हम लोग देखते आए हैं कि जो ये serial killers होते हैं इनका बचपन कुछ अच्छा नहीं गुजरता है, क्योंकि दोस्तों इनके बचपन में कुछ ना कुछ गलत हुआ रहता है, इनके माता-पिता द्वारा इनका एब्यूज़ या किसी और के द्वारा, और इस वजह से बचपन में जो इनको शौक मिलता है वो कभी जनरली ये serial killers भुला नहीं पाते हैं, और इसका ही असर जब ये जवान होते हैं तब आता है इनके ऊपर। ऐसी ही कहानी इस केम्पर की भी है। इसके माता-पिता के रिश्ते अच्छे नहीं थे, घर में वही झगड़े वगैरह रोज़ाना का जो झगड़ा होता है उससे ये काफ़ी डिस्टर्ब रहता था। इसके पिता एक वर्ल्ड वॉर टू वेटरन थे और जो एटम बम जापान में गिराया गया था उस प्रोजेक्ट में भी ये शामिल थे। इनके और इनके मतलब जो केम्पर की माँ थी उनके बीच इतना ही झगड़ा होता था कि इसके फादर ने इंटरव्यू में बोला था कि मतलब जो वार है वर्ल्ड वॉर टू तो आपको मालूम ही होगा कितना भयंकर वार था, उस वार ने भी उनको इतनी तकलीफ़ नहीं दी जितनी तकलीफ़ इस औरत ने मतलब केम्पर की माँ ने उन्हें दी थी। तो सोचिए दोस्तों इनके रिश्ते किस तरह के होंगे, और ये ही सब देख के केम्पर का भी दिमाग ख़राब हो गया होगा। अब दोस्तों ज़्यादातर serial killers में एक चीज़ मतलब दिखाई देती है, एक पैटर्न दिखाई देता है कि या तो नंबर एक, वो लोग जब बचपन में वो क्रूएल्टी टुवर्ड्स एनिमल मतलब जानवरों को वो लोग तकलीफ़ पहुंचाते थे। फिर दूसरा वो लोग बेड वेटर मतलब बहुत ही एक अर्ली टीनेज ईयर्स तक वो लोग बिस्तर में ही पेशाब करते थे। और थर्ड था कि वो लोग चीज़ों में आग लगा देते थे।
अगर इन तीनों चीज़ों में से कोई भी दो चीज़ किसी के पास होती थी तो उसका मतलब एक साइकोपैथ होना मतलब निश्चित था एक तरह से। ये जो एडवर्ड केम्पर था वो भी बचपन में जानवरों को तकलीफ पहुंचाता था। एक बार इसने अपने ही घर के पेट, जो एक बिल्ली थी, उसको ज़िंदा दफन कर दिया था। उस समय ये सिर्फ दस साल का था। ज़िंदा दफन करने के बाद जब वो बिल्ली मर गई तो फिर से उसने उस बिल्ली की लाश को खोद के निकाला, उस बिल्ली के बॉडी को पूरी तरह से डिसमेंबर कर दिया, मतलब काट पीट दिया, और उस बिल्ली के मरे हुए सर को एक लकड़ी के खूंटे में उसने रख दिया। और ऐसा इसने और दो तीन मतलब बिल्लियों के साथ किया। एक बिल्ली उनके पास थी जो उसके बड़ी बहन का बहुत ही फेवरेट था, तो उसने क्या किया, उस बिल्ली को पूरी तरह से उसके टुकड़े कर दिए और उसके सिस्टर के क्लोजेट में रख दिया। उस समय वो सिर्फ तेरह साल का था। तो देखिए दोस्तों, ये एक पैटर्न है कि किस तरह से इसका बचपन रहा होगा कि दस साल जब मतलब कोई बच्चा खेलता रहता है उस टाइम में भी ये इस तरह की हरकत करता था। केम्पर का जो माइंड था उसमें एक डार्क फैंटेसी, मतलब एक विकृत इविल फैंटेसी चलती रहती थी। वो अपनी जो बड़ी बहन थी उसके जो मतलब डॉल्स वगैरह थे उनके साथ वो खेलता था, और खेल भी नहीं, कुछ अलग तरह का रिचुअल वगैरह वो करता था, जिसमें बाद में वो उनके हेड्स को, मतलब उन डॉल्स के हेड को बिल्कुल डिकेपिटेट कर देता था, मतलब एक तरह से काटता था। एक बार उसकी बड़ी बहन ने ऐसे ही मजाक में उसको पूछा, जब वो दस साल का था, कि उसको पूछा कि तुम अपने टीचर को किस क्यों नहीं करते? तो उसने बोला कि अगर मैंने उन्हें किस किया तो मुझे उन्हें मारना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों कि एक दस साल का लड़का कैसी बातें कर रहा है। और सिर्फ यहाँ तक ही नहीं, जब वो एक यंग लड़का था, अपने टीनेज में था, तब वो अपने फादर के एक जो बेयोनेट, मतलब एक बहुत बड़ा एक चाकू रहता है, उसको लेके रात को घर से निकल जाता था और अपने टीचर के घर के बाहर से खिड़की से उन्हें देखता रहता था। वो और उसकी बड़ी बहन, वो लोग मतलब एक बहुत ही विकृत टाइप का खेल खेलते थे। और केम्पर ने बाद में इंटरव्यू में बोला कि उसको गैस चैम्बर और इलेक्ट्रिक चेयर, ये दोनों गेम उसको बहुत पसंद थे। अब ये दोनों चीज़ क्या है? इलेक्ट्रिक चेयर तो आपको मालूम ही है, जहाँ पे मतलब लोगों को मौत की सज़ा दी जाती है, और गैस चैम्बर भी वही है जैसे वर्ल्ड वॉर टू में नाजीज ने जो ज्यूस को गैस चैम्बर में डाल डाल के मारा था। तो ये सब गेम मतलब उसको पसंद थे, वो भी बचपन में। उसके बचपन में एक नियर डेथ एक्सपीरियंस भी हुआ, जब उसकी बड़ी बहन ने उसको एक ट्रेन के सामने उसको धक्का मार दिया था। केम्पर को उसके फादर बहुत पसंद थे और उतनी ही नफरत वो अपनी माँ से करता था। लेकिन 1957 में उसके पेरेंट्स का डिवोर्स हो गया और मजबूरी में उसको अपने माँ के साथ ही रहना पड़ा। उसकी माँ के साथ उसका रिलेशन बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। वो अपनी माँ को पसंद नहीं करता था और उसकी माँ भी उसे पसंद नहीं करती थी। उसकी माँ मतलब दिन भर उसके ऊपर चिल्लाती रहती थी और अलग अलग तरह के वर्बल एब्यूज़ उस पर करती थी। यहाँ तक कि उसकी माँ उसे बेसमेंट, जो मतलब तहखाना होता है किसी घर का, उस बेसमेंट में बंद करके रखती थी रात के टाइम। उसकी माँ का कहना था कि उसको अपने बेटे पे बिल्कुल भरोसा नहीं है और उसकी माँ को शक था कि अगर उसने उसे खुला छोड़ दिया तो रात को वो अपनी बहनों का सेक्सुअल एब्यूज़ भी कर सकता है। और इस चीज़ से मतलब कैंपर को उसकी माँ के ऊपर और गुस्सा आया, क्योंकि जो तहखाना था, कैंपर ने खुद इंटरव्यू में बोला है कि वहाँ पे उसको बहुत ही डर लगता था, वहाँ पे उसका सोने को बस एक कॉट देते थे वो लोग और वहाँ पे हर तरफ चूहे वगैरह रहते थे। तो देखिए दोस्तों कि इस ed kemper का बचपन कितना ही विकृत था और बिल्कुल भी अच्छा नहीं था। इस तरह का बचपन अगर होगा, अगर एक आदमी को नॉर्मल लाइफ नहीं मिलेगा तो उसके तो दिमाग के ऊपर इस तरह की मतलब ख़राब चीज़ें ही होगी उसके दिमाग के साथ। अब जो दोस्तों ये ed kemper था वो मतलब औरतों से अलग ही लेवल का वो नफ़रत करता था, मतलब उसको औरत शब्द से भी उसको परेशानी थी। और ये सब चीज़ हुई उसकी माँ की वजह से, क्योंकि बचपन से ही उसकी माँ उसको अलग अलग तरह की गालियाँ देती थी, जैसे वो उसको गे बोलती थी या फिर बोलती, मतलब वो बहुत बड़ा था, बहुत ऊंचा, मतलब उसका हाइट ज़्यादा था, उसकी वजह से भी उसकी माँ उसको बहुत सारा वर्बल एब्यूज़ करती थी कि तुम ज़िंदगी में कुछ नहीं कर पाओगे, तुम अपने दादाजी जैसे बन गए हो, कोई लड़की तुम्हें प्यार नहीं करेगी। इस तरह की चीज़ें दिन भर उसकी माँ उसको बोलती रहती थी। अपनी माँ से तंग आके चौदह साल की उम्र में वो घर से भाग गया था अपने फादर के पास, लेकिन वहाँ जाके भी उसको धोखा मिला। उसके फादर ने उसे अपने पास रखने से बिल्कुल भी इनकार कर दिया। इससे मतलब उसका जो दिमाग था वैसे तो ख़राब ही था और ऊपर से और भी ख़राब हो गया था। उसके फादर ने उसे बोला कि वो अपने दादा दादी के पास चले जाए, वहीं पे वहाँ पे वो रहे। अब कैंपर अपने दादा दादी के पास चला गया, मतलब उसकी माँ के जो पेरेंट्स थे। उसकी माँ जैसी थी उसकी दादी भी ठीक वैसी ही थी, पूरी तरह से डोमिनेटिंग, उसको वो गाली वगैरह देती रहती थी। और इसी वजह से चौदह पंद्रह साल की उम्र में एक दिन अपने दादाजी का पिस्तौल लेके उसने अपनी दादी का खून कर दिया, उन्हें गोली मार के उनकी हत्या कर दी। उनकी हत्या करने के बाद ये काफ़ी नर्वस हो गया था, सोचा कि अब क्या होगा। उसके दादाजी जब, मतलब उस टाइम उसके दादाजी नहीं थे, जब वो वापस आएंगे तो अपनी बीवी को मरे हुए देख के उन्हें कैसा लगेगा। तो उनको दुख ना पहुँचे उनके दादाजी को, ये सोच के जब उसके दादाजी वापस आए तो दोस्तों इस कैंपर ने उनके दादाजी को भी गोली मार के उनकी हत्या कर दी।
तो दोस्तों देखिए इसका दिमाग किस तरह से काम करता है कि उसके दादाजी को तकलीफ़ ना हो, ये सोच के उसने उनकी भी हत्या कर दी। खैर, इन दोनों लोगों को मारने के बाद उसे पाँच छः सालों के लिए एक मेंटल असाइलम भेज दिया गया। अब जिस मेंटल असाइलम उसे भेजा गया दोस्तों, वहाँ पे सिक्सटीन हंड्रेड से भी ज़्यादा मतलब इसके जैसे ही मरीज़ थे जो क्रिमिनल्स थे, पर उनका मतलब वो लोग इंसेन थे, उनको दिमागी इलाज की ज़रूरत थी। उस मेंटल असाइलम में जाके मतलब इसका बिहेवियर लेकिन अच्छा था, ये दूसरों से अच्छी तरह से बात वगैरह करता था, तो इस वजह से उसको मतलब वहाँ पे काम दिया गया और कोई डॉक्टर्स वगैरह के असिस्टेंस में इसको लगाया गया और इस वजह से उसको वहाँ पे मेंटल असाइलम में काफ़ी इसको फ्रीडम मिलता था और ये दूसरे क्रिमिनल्स की केस फाइल्स को वहाँ पे दिन भर पढ़ता रहता। कई अलग-अलग तरह के क्रिमिनल्स भी इसको मिले जिससे इसने दोस्ती की। उस मेंटल असाइलम में मतलब काफ़ी सेक्सुअल एब्यूज़ करने वाले, रेप वगैरह करने वाले पेशेंट्स भी थे, उनसे इसने दोस्ती की और इसे उस तरह के रेप फैंटेसीज या फिर जो विकृत सेक्सुअल फैंटेसीज है उसके बारे में इसे मालूम चला। और ये पेशेंट्स की फाइल वगैरह पढ़ के इसको बहुत सारी सेक्सुअल आइडियाज़ इसको आते थे। अभी तक लेकिन ये कभी भी मतलब किसी लड़की से इसने बात तक नहीं की थी, क्योंकि चौदह पंद्रह साल की एज तक तो वो अपने मतलब पेरेंट्स और दादा दादी के पास ही था। उसके बाद ये मेंटल असाइलम में आ गया था, तो इसे लड़कियों से कैसे बात करना है या क्या करना है इसे कुछ नहीं मालूम था। और यही सब जो पेशेंट्स की फाइल थी या फिर क्रिमिनल्स की बातें, यही सब चीज़ें इसको उत्तेजित करती थी और वो दिन में कई बार हॉस्पिटल के बाथरूम में ये मैस्टरबेट करता था। वहाँ पे हॉस्पिटल में पेशेंट्स के फाइल्स पढ़ते पढ़ते इसको एक आइडिया हो गया था कि डॉक्टर्स के साथ मतलब चीटिंग कैसे की जाए। ये ठीक नहीं हुआ था दोस्तों, इसकी बीमारी ठीक नहीं हुई थी, लेकिन इसको पता चल गया था कि यहाँ से निकलना है तो डॉक्टर्स को वो बोलना पड़ेगा जो वो लोग सुनना चाहते हैं। और उसने उन डॉक्टर्स को ऐसा दिखाया कि वो ठीक हो गया है। और इस वजह से जब ये 20 साल का था, मतलब उस असाइलम से इसको छुट्टी कर दी गई इसकी। असाइलम से निकलने के बाद ये सोसाइटी में पहली बार आया और इसको कुछ भी नहीं मालूम था। इसके पास जाने की कोई जगह नहीं थी और मजबूरी में फिर से उसे वही जाना पड़ा जहाँ पे वो नहीं जाना चाहता था, मतलब उसकी माँ के घर। वहाँ पे माँ के घर पहुँच के भी उसकी माँ का दोबारा से ये सब फिर से शुरू हो गया था, इसको ताने मारना, गाली देना, इसको वर्बल एब्यूज़ करना, और इस तरह से मतलब उसकी ज़िंदगी चल रही थी। और ये वही टाइम था दोस्तों जब उसने अपना पहला खून किया। और ये यही टाइम था दोस्तों जब वो जो कोएड किलिंग्स मतलब जो लड़कियों का खून हुआ था उसमें से इसने पहला खून किया। पहला खून तो वैसे इसने अपने दादा दादी का किया, फिर वो असाइलम में गया और वहाँ से निकलने के बाद इसने उन लड़कियों का सीरियल किलिंग्स जो था वो शुरू किया। इसने करीब छः लड़कियों का खून किया और दो अपने दादा दादी और बाद में अपनी माँ और माँ की एक सहेली का भी मतलब टोटल दस लोगों का खून इसने किया। ये क्या करता था दोस्तों, ये रास्ते में निकल जाता था अपनी गाड़ी वगैरह लेके और अगर कोई लड़की लिफ्ट वगैरह मांग रही है तो ये उनको लिफ्ट देता। उसके बाद ये क्या करता था, किसी बहाने से, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा आदमी था, उन लड़कियों का जो मतलब साइड में दरवाज़ा रहेगा ताकि वो लोग भाग ना सके, उस दरवाजे में वो कुछ ना कुछ एक फंसा देता ताकि बाद में वो लड़कियाँ दरवाज़ा खोल के भाग ना सके। उसके बाद ये अपनी गाड़ी किसी मतलब एक बहुत ही सुनसान जंगल वगैरह में लेके जाता और वहाँ पे ये उन लड़कियों का खून कर देता। पहली बार में इसने दो लड़कियों को किडनैप किया और दोनों लड़कियों को ही इसने खून कर दिया। इसका पहला खून ही बहुत विभत्स था दोस्तों। इसने क्या किया, एक लड़की को अपने बंदूक के दम पे उसने बोला कि वो मतलब अपने डिक्की में छुप जाए उस गाड़ी के। उसके बाद दूसरी लड़की को चाकू घोप घोप के उसने मारा। अब सोचिए दोस्तों, जो लड़की मतलब उसके डिक्की में बंद थी उसको कैसा लग रहा होगा जब उसने अपनी दोस्त को जिसका खून हो रहा है वो सब उसका चिल्लाना वगैरह सुना होगा। थोड़ी देर बाद ही उसको मारने के बाद डिक्की खोल के दूसरी लड़की को भी कैंपर ने मार दिया। उनको मारने के बाद दोस्तों ये उनकी बॉडीज़ को अपने घर लेके आया। अपने घर लाने के बाद उन बॉडीज़ को इसने बिल्कुल डिसमेंबर कर दिया, मतलब टुकड़े टुकड़े कर दिए। लेकिन इसके बाद उसने जो किया वो सुन के आपके शायद रोंगटे खड़े हो जाएं। उन डिसमेंबर्ड बॉडी पार्ट से मतलब इसने सेक्सुअल एक्टिविटी करना शुरू किया। इसका जो मतलब नेक्रोफीलिया था वो अलग ही लेवल का था। ये डेड बॉडी से तो सेक्स करता ही था, उसके बाद उनको डिसमेंबर करने के बाद उनके बॉडी पार्ट से भी वो सेक्स करता था। स्पेशली जो मतलब हेड था, वो हेड के साथ वो ओरल सेक्स करता था। ये सब मतलब सोच के ही काफ़ी ख़राब लगता है और कोई इंसान मतलब असली में इसने ये सब किया है तो सोचिए दोस्तों हमारे बीच किस तरह के लोग घूम रहे हैं। शक्ल देख के तो ऑब्वियसली आपको मालूम नहीं चलेगा, पर अंदर पर कई इंसान ऐसे हैं जिसके अंदर इस तरह का एक शैतान छिपा होता है। खैर, उन दोनों लड़कियों के जो बॉडी पार्ट्स थे बाद में वो कहीं जंगल वगैरह में, डिच वगैरह में फेंक के आ गया। इसी तरह से उसने फिर लड़कियों को किडनैप किया। और देखिए दोस्तों, ये एक छः फीट नौ इंच का आदमी, मतलब कितना ह्यूज आदमी था। और वो लड़कियां तो टीनेज लड़कियां रही होंगी या फिर जो यंग लड़कियां हैं, तो उनको किस तरह का मतलब उन पे जुल्म किया होगा इसने, सोच के ही तो मेरे तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दोस्तों ये चालाक भी बहुत था, इसका आईक्यू लेवल कुछ 145 ऐसा था। और वहाँ पे जिस एरिया में वो रहता था वहाँ पे एक लोकल बार था जहाँ पे पुलिस वगैरह काफ़ी आते थे। तो ये जनरली उस बार में जाता था और इसके कई पुलिस वाले भी इसके पहचान के थे। तो ये बहुत चालाक था, ये उसके केस को भी मॉनिटर कर रहा था कि उसको पुलिस ढूंढ रही है कि नहीं, इस तरह का। ये इतना बड़ा था कि लोग इसको मतलब बिग एड इस तरह का उसको बोलते थे। ऐसा करते करते उसने छह लड़कियों को मतलब मार दिया था, छह लड़कियों का सीरियल किलिंग कर लिया था। एक दिन क्या हुआ कि इसके पास जो एक बंदूक थी वो एक्चुअली इसकी कोई लीगल बंदूक नहीं थी, और ये चीज़ किसी पुलिस को मालूम चल गई और वो पुलिस इसके घर पहुंच गई वो जो बंदूक था इसका इलीगल वो लेने के लिए। इसकी वो बंदूक लेके तो पुलिस वहाँ से चली गई, लेकिन ये ये जो घटना हुई पूरी, इसके घर पुलिस आई, इसका बंदूक लेके गई, इससे ये काफ़ी घबरा गया था। और तब उसने वो काम किया जो काम करने के बारे में वो बचपन से सोच रहा था। उसको लगा कि ये सब पुलिस की चालाकी होगी बंदूक वगैरह लेने की, असली बात है कि वो पुलिस उसको अरेस्ट करना चाहती है, जो कोएड किलिंग्स हो रहे हैं उसका सबूत वो लेना चाहती है। और उसने जब वो दादाजी के मामले में जो बात बोली थी, अभी भी पुलिस को बाद में मतलब जो इंटरव्यू हुआ था तब इसने वही बोली कि उसने उसकी माँ को इसलिए मारा क्योंकि अगर वो उसकी माँ को नहीं मारता तो उस पुलिस उसको पकड़ लेती इन कोएड किलिंग्स के जुर्म में, और उसकी माँ को मतलब बहुत ही एम्बेरसमेंट होता। तो उस चीज़ से बचाने के लिए केम्पर ने अपनी माँ को भी मार दिया। एक रात सुबह मतलब चार बज रहे थे, केम्पर एक हथौड़ा लेके आया और अपनी सोई हुई माँ पे बुरी तरह से उसके सर पे वार किया। उसी समय उसकी माँ की मौत हो गई। और दोस्तों सोचिए कि एक हथौड़े से अगर एक इंसान के सर पे मारा जाए, वो भी जब वो सो रहा था, तो वो कमरा या फिर वो जो क्राइम सीन होगा वो कितना मेसी हो जाएगा। तो ये सब काम उसने किया। उसके बाद जो दोस्तों उसने किया, मतलब कोई ये सब बोलने में भी अच्छा नहीं लग रहा है। उसने अपनी माँ का गला काट दिया, उसके गले को डिसमेंबर कर दिया। उसके बाद अपनी माँ के उस मतलब सर से उसने ओरल सेक्स किया। उसके बाद जो एक फायर प्लेस रहता है घरों में, उस फायर प्लेस के ऊपर उसने अपनी माँ का सर रख दिया। उसके बाद जो डार्ट्स होते हैं, उन डार्ट से उसने अपनी माँ के सर को निशाना बनाया और बहुत सारी एब्यूज़ वाली वर्बल एब्यूज़ किया। मतलब बिल्कुल पागल ही हो चुका था दोस्तों, एकदम पागल हो चुका था। यहाँ तक कि उसने अपनी माँ के जो मतलब वोकल कॉर्ड्स हैं, उनको भी डिस्ट्रॉय करने की कोशिश की। अब ये सब करने के बाद मतलब खून करते टाइम तो वो अलग दुनिया में चला जाता था। थोड़ी देर जब बाद उसका दिमाग थोड़ा ठंडा हुआ तो उसको मालूम चला कि उसने ये क्या कर दिया है। लेकिन उसका दिमाग मतलब इतना सनकी था तो उसने सोचा कि उसकी माँ की एक बेस्ट फ्रेंड थी जो पास में ही रहती थी, तो उसको तो मालूम चल जाएगा कि इसने इसकी माँ का खून कर दिया है। तो उसने चालाकी से उस फ्रेंड को भी अपने घर बुला लिया और उसका भी खून कर दिया। ये दोनों खून करने के बाद वो घर से भाग गया। करीब तीन दिन तक, तीन दिन तक नॉन स्टॉप वो गाड़ी चलाता रहा और थक हार कर उसने अपनी हार मान ली और उसने पुलिस को फ़ोन किया, क्योंकि वो पुलिस के बाहर में जाता रहता था तो उसको पहचान वाले भी पुलिस वाले थे उसके। वैसे ही एक पहचान वाले पुलिस को इसने फ़ोन किया और उसने फ़ोन करके पूरी तरह से उसने कन्फेशन किया कि उसने मतलब अपनी माँ और अपने माँ के सहेली को मारा है और जो छह लड़कियाँ कोएड किलिंग्स के अंदर मरी है उनका कातिल भी यही है। तो एक तरह से इसने सरेंडर किया, मतलब पुलिस तो इसको नहीं पकड़ पाई, इसने ही सरेंडर किया उनके सामने। ये जितनी भी घटनाएं थी दोस्तों, छह लड़कियों का कोएड किलिंग्स, फिर मतलब इसकी माँ और इसकी सहेली को मारना, ये सब, ये सारी घटनाएं सिर्फ एक साल में हुई थी, 1972 से लेके 1973 के बीच। इसके सरेंडर के बाद इसको जेल भेजा गया और इसके ऊपर मुकदमा हुआ। और देखिए दोस्तों, इतनी सारी खून करने के बाद भी इसको मौत की सज़ा नहीं हुई, क्योंकि ये जहाँ पे रहता था कैलिफोर्निया में, डेथ सेंटेंस को एबोलिश किया गया था। यहाँ तक कि कोर्ट में इसने खुद मतलब जज वगैरह से आग्रह किया था, रिक्वेस्ट किया था कि उसे डेथ सेंटेंस दिया जाए, लेकिन फिर भी उन्होंने इसे डेथ सेंटेंस नहीं दिया, इसको लाइफ सेंटेंस दिया और आज तक ये जेल में बंद है दोस्तों। तो दोस्तों यही कहानी थी एडवर्ड केम्पर इस serial killer की, और इसी के साथ हमारा ये पहला सीरीज़ अमेरिकन serial killer ये ख़त्म होता है। कल कोई और एक नई सीरीज़ आएगी आपके सामने और होप करूँगा कि उसे भी अगर आप लोग देखेंगे तो मुझे अच्छा लगेगा और उसको भी आप लोग पसंद करेंगे। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ ऐसे एक और स्टोरीज को लेके जल्द आपके पास। Thank you so much.